हेलो फ्रेंद्स मैं हूँ रिमी आप सबके लाव और सपोर्ट के लिए थैंक्यो सो मच फ्यूचर में भी ऐसे लाव और सपोर्ट बना के रखना प्लीज इस वीडियो पे आप देखेंगे बहुत ही खुबसूरत कुशन कवर की डिजाइन वो भी स्विप आलू से इस डिजा करते हैं पहले हमें आलू को बीच में से कट कर लेना है उसके बाद हमें कौटन कपड़ा या टीशू पेपर की मदद से एक्स्टर मॉस्टर को सोक कर लेना है अब इसके ऊपर स्केच पेन या पेन से हमें इस डिजाइन को ड्रॉ करना है अब हमें चाकू की मदद से डिजाइन को कट कर लेना है ध्यान रहे अपके हाथ पेना लग जाए और डिजाइन भी कट ना हो जाए अब हमें दूसरा ब्लॉक भी कट कर लेना है अब हमें यहां मार्क करना है मैं यहां प्लेट यूज़ कर रही हूं अब ब्लॉक को ऐसे प्रेस करके देख लीजिए फिर मार्क कीजिए अब ब्लॉक के उपर रेड एक्रेली कलर यूज़ करना है ब्लॉक को प्रेस कीजिए प्रेस करके कुछ सेकेंड होल्ड कीजिए फिर उठा लीजिए फिर ब्लॉक के उपर कलर कीजिए दोबारा फिर ब्लॉक को प्रेस करके होल्ड करके उठा लीजिए यहां ठीक से कलर नहीं हुआ था इसलिए दोबारा कर रही हूं इस गैप को हमें ब्लैक अक्रिलिक कलर से फील करना है मैं यहां round brush यूज़ कर रहे हूँ अब अपने पसंद की color भी यूज़ कर सकते हैं अब मैं यूज़ कर रहे हूँ cerulean blue acrylic color same procedure block को press करके कुछ second hold कीजिए फिर block को उठा लीजिए कि इस गैप को भी हमें black acrylic color से फील करना है अब brush के back side पे red acrylic color लेके हमें सार्किल करना है यहां cerulean blue acrylic color यूज़ कर रही हूँ इस गैप को भी black acrylic color से फील करना है मैं यहां filbert brush यूज़ कर रही हूँ अगर आपके पास filbert brush नहीं है तो round brush भी यूज़ कर सकते हैं और lemon euro acrylic color अब हमें यह सेंड डिजाइन हमें पूशन कवर के left side के ऊपर भी करना है सेंड प्रॉसीडियों से वीडियो देखने के बाद अगर आपको helpful लगे तो आप्टर पेइंटिंग कपड़े को कैसे टेक क्यार करें इसकी लिंक डिस्क्रीप्शन पर है अब चाहे तो देख सकते हैं अब यहां हमें सार्कल करना है कूशन कवर के एकदम सेंडर पर अब अपने पसंद के सार्कल भी बना सकते हैं थोड़ी चोटी या बड़ी अब हम इस सार्कल को फील करना है ब्लैक एक्रेली कलर से पहले ब्लॉक प्रेस करने से पहले आप मार्क कर लीजिए यहां मेरी आठ ब्लॉक से कम्प्लीट हो जाएगी बट मैं यहां दिखा देती हो अगर आपको गलती होने के बाद भी कैसे मैनेज कर सकते हैं जैसे यहां एक ब्लॉक नहीं आएगी और यह गैप भी बहुत ज्यादा है ऐसे भी अच्छी नहीं लगेगी तब आपको क्या करना है ब्लॉक को बीच में से ऐसे कट कर लीजिए फिर इसको ब्लॉक को यूस कीजिए ऐसे I hope you like this video Thank you so much for watching this video. Have a good day. Bye